तो लास्ट वीडियो में मैंने आप लोगों को दिखाया था कि Arduino programming में स्ट्रिंग क्या होता है, ये कैसे काम करता है और इसको हम लोग अपने प्रोग्राम में कैसे यूज़ कर सकते हैं। और आप लोगों के बेटर अंडरस्टैंडिंग के लिए मैंने एक कोड भी लिखा था जिसमें मैंने आप लोगों को रन करके भी दिखाया था कि ये कैसे काम करता है। और आज की वीडियो में मैं आप लोगों को Arduino programming के अंदर पॉइंटर्स क्या होते हैं उसको मैं आप लोगों को समझाने वाला हूँ। तो आप लोगों ने बहुत बार सुना होगा कि पॉइंटर्स के अंदर हम लोगों के पास दो ऑपरेटर्स होते हैं, एक Reference और दूसरा है Dereference। तो इस चीज़ को समझने के लिए हम लोग सबसे पहले चलिए समझते हैं कि मेमोरी क्या होता है और ये कैसे काम करता है। तो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मैंने एक बेसिक डायग्राम जो है ड्रॉ कर लिया है मेमोरी का। अब ये मेमोरी कुछ भी हो सकता है, चाहे रैम हो गया या फिर रोम हो गया या फिर फ्लैश मेमोरी, जो कुछ भी आप कह लें। एक मेमोरी का जो बेसिक स्ट्रक्चर होता है मैंने यहाँ पर उसको समझाने की कोशिश की है। तो यहाँ पर आप लोगों को कुछ दिख रहा होगा, जैसे कि यहाँ पर एक एड्रेस है, यहाँ पर डेटा है। अगर हम लोग इसको एक एग्जांपल से समझें, जैसे कि आप लोग किसी एरिया में रहते हैं तो उस एरिया में आप लोगों के घर का कोई यूनिक एड्रेस होगा। ठीक उसी तरीके से कंप्यूटर मेमोरी में भी होता है, हर लोकेशन का एक यूनिक एड्रेस होता है जिसपे हम लोग अपने डेटा को सेव करते हैं। जैसे कि यहाँ पर गाइस आप लोग देख सकते हैं कि ये एड्रेस है, एड्रेस जीरो पर मैंने डेटा को रखा है फिफ्टी सिक्स, यानी कि ये, ये जो हो गया ये मेरा डेटा हो गया और ये इसका एड्रेस हो गया। जीरो एड्रेस पर मैंने यहाँ पर फिफ्टी सिक्स रखा है। अब इसी तरीके से गाइस आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं एड्रेस नंबर वन पर मैंने यहाँ पर रखा है सेवेंटी फोर। अब इसी तरीके से ये रैंडम डेटा हो सकता है, डेटा कुछ भी हो सकता है, यहाँ पर सेवेंटी फोर नहीं कुछ भी और भी हो सकता है, ये डिपेंड करता है। लेकिन यहाँ पर जो एड्रेस होता है, यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं एड्रेस टू पर ज़ीरो ज़ीरो है, एड्रेस थ्री पर वन ज़ीरो है। तो यहाँ पर गाइस आप लोग देख सकते हैं एक ओवरव्यू कि यहाँ पर ये डेटा है और ये इसका एड्रेस हो गया, फिर ये डेटा हो गया और इसका एड्रेस हो गया। तो हर डेटा का एक यूनिक एड्रेस है। इसी तरीके से हम लोग बढ़ते जाते हैं। तो गाइज आप लोगों ने सुना होगा कि मेरे फ़ोन में जो है बत्तीस जी बी का मेमोरी है, मेरे फ़ोन में चौंसठ जी बी का है, किसी के फ़ोन में एक सौ अट्ठाईस है, किसी के फ़ोन में दो सौ छप्पन है। तो इसमें कहने का मतलब क्या हुआ गाइज कि दो सौ छप्पन जी बी, मान लेते हैं कि किसी के फ़ोन में सिक्सटी फोर जी बी मेमोरी है, तो इसको कहने का मतलब क्या हुआ कि ये जो आप लोग लोकेशन देख रहे हैं तो उसके फ़ोन में 64 बिलियन अलग-अलग लोकेशंस है। यहाँ पर मैंने सिर्फ 0 से लेकर 5 यानी कि 6 अलग-अलग लोकेशन को दिखाया है, लेकिन अगर किसी के फ़ोन में सिक्सटी फोर जी बी मेमोरी है, 64 बिलियन अलग-अलग लोकेशंस होंगे। अब चलिए हम लोग समझते हैं कि पॉइंटर क्या होता है। तो पॉइंटर के अंदर हम लोग Reference और Dereference operator को देखते हैं। तो चलिए हम लोग सबसे पहले समझते हैं कि Reference operator क्या होता है। तो गाइस सबसे पहले हम लोग बात करते हैं Reference operator, यानी कि एम्परसेंड होता है हमारा Reference operator. अब Reference operator को हम लोग कहते हैं एड्रेस ऑफ। अगर हम लोग अपने प्रोग्राम को लिखते हैं तो उसमें हम लोग अलग-अलग वेरिएबल्स बनाते हैं। तो वो वेरिएबल्स क्या होते हैं हार्डवेयर के अंदर, यानी कि कंप्यूटर मेमोरी के अंदर या फिर Arduino के मेमोरी के अंदर, वो कहीं ना कहीं जाकर स्टोर होते हैं। कोई सा भी वेरिएबल जहाँ पर भी जाकर स्टोर होगा तो उसका एक यूनिक एड्रेस होगा। तो अगर हम लोग किसी भी वेरिएबल के पहले एम्परसेंड लगा देते हैं तो फिर वो उस वेरिएबल का एड्रेस देने लगता है। अगर मैंने यहाँ पर एक वेरिएबल बनाया इंट और उसका मैंने आइडेंटिफायर कुछ भी दे दिया, जैसे कि var दे दिया है।
अगर मैं इस वेरिएबल के पहले एम्परसेंड लगा दूँ तो।
तो ये प्रोग्राम जो है जब भी कंप्लीट हो जाएगा और हम लोग इसको रन करेंगे तो ये जो वेरिएबल है ये Arduino के मेमोरी के अंदर जाकर कहीं ना कहीं स्टोर होगा। तो एग्जाम्पल मान लेते हैं कि ये जो है मेमोरी का जो लोकेशन है यहाँ पर सिक्स यानी कि एड्रेस सिक्स पर ये स्टोर होगा, यानी कि ये जो वेरिएबल है ये सिक्स एड्रेस पर स्टोर होगा। हम लोगों का प्रोग्राम जब भी रन होगा तो ये जो एड्रेस देने लगेगा सिक्स, यानी कि वेरिएबल का जो एड्रेस देगा ये सिक्स देने लगेगा। इसका मतलब क्या हो जाएगा कि हम लोगों का जो वेरिएबल है यानी कि वेरिएबल var, ये जो है एड्रेस लोकेशन सिक्स पर स्टोर होगा। तो गाइज यहाँ पर मैंने आप लोगों को Reference operator या फिर Address-of operator का मैंने आप लोगों को काम समझा दिया कि ये क्या काम करता है। अब चलिए हम लोग सेकंड नंबर वाले ऑपरेटर की बात करते हैं, यानी कि हम लोग देखते हैं कि Dereference operator क्या होता है या फिर हम लोग इसको pointer-to operator भी कहते हैं। तो गाइज ये हो जाता है Dereference operator यानी कि एस्ट्रिक्स। जैसे कि मैंने आप लोगों को अभी बताया कि हम लोग किसी भी वेरिएबल का एड्रेस जानने के लिए उसके पहले हम लोग एम्परसेंड लगाते हैं, लेकिन अगर हम लोग चाहते हैं कि उस वेरिएबल का जो एड्रेस है वो कहीं स्टोर हो जाए तो इसके लिए हम लोग pointer-to operator का यूज़ करते हैं। अब गाइज मान लीजिए कि ये जो मेरे पास जो वेरिएबल है, अब मैं चाहता हूँ कि इसका जो एड्रेस है कहीं स्टोर हो, तो मुझे एक और वेरिएबल बनाना पड़ेगा। इंट हम लोग स्टार देंगे, उसके बाद फिर एक वेरिएबल बना देते हैं जिसका आइडेंटिफायर पी रख देते हैं, उसके बाद सेमी सेमी कॉलन से इसको टर्मिनेट कर देंगे। और यहाँ पर नेक्स्ट लाइन में हम लोग क्या करेंगे कि p equal to ampersand var। तो इसका मतलब क्या हो जाएगा गाइस कि हम लोग यहाँ पर pointer-to operator का यूज़ कर रहे हैं, तो p के अंदर एड्रेस सिक्स स्टोर हो जाएगा। तो pointer-to operator का सिंपल सा काम यह है गाइस कि ये एड्रेस को स्टोर करता है किसी भी वेरिएबल के। अब चलिए हम लोग इसको और अच्छे से कोड लिखकर समझते हैं।
तो इसके लिए मैं यहाँ पर सबसे पहले दो वेरिएबल बनाऊंगा। एक वेरिएबल को मैं शुरू में इनिशियलाइज कर दूंगा और एक वेरिएबल को मैं किसी भी नंबर से इनिशियलाइज नहीं करने वाला हूँ। एक वेरिएबल मैंने बनाया है जिसका आइडेंटिफायर num1 है। अब नेक्स्ट वेरिएबल मैं बनाऊंगा num2 नाम से। अभी मैं पॉइंटर का यूज़ करके इसके अंदर वैल्यू को असाइन करूंगा। अब मैं यहाँ पर एक स्पेशल वेरिएबल बनाने वाला हूँ जिसका नाम है पॉइंटर वेरिएबल। तो गाइस यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि मैंने डेटा टाइप के बगल में एस्ट्रिक्स लगाया, उसके बाद फिर आइडेंटिफायर दिया, यानी कि पॉइंटर वेरिएबल का नाम मैंने दिया है। अब यहाँ पर इसका मतलब क्या है गाइस कि हम लोग अपने प्रोग्राम में पॉइंटर वेरिएबल बनाते हैं तो उसको बनाने का प्रोटोकॉल कुछ इस टाइप से है। तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग अपने सीरियल पोर्ट को इनिशियलाइज करेंगे। अब यहाँ पर मैं क्या करने वाला हूँ कि मेरा जो पहला वेरिएबल है जिसका नाम है num1, इसका एड्रेस मैं ptr वेरिएबल के अंदर लेने वाला हूँ। तो इसके लिए हम लोग लिखेंगे ptr equal to ampersand num1। अब यहाँ पर मैंने क्या किया है कि पॉइंटर वेरिएबल के अंदर मैंने num1 का जो एड्रेस है उसके एड्रेस को मैंने पॉइंटर वेरिएबल के अंदर स्टोर कर दिया है। अब नेक्स्ट लाइन में मैं क्या करने वाला हूँ कि जो num1 का जो वैल्यू है मैं ptr वेरिएबल के हेल्प से प्रिंट कराने वाला हूँ। तो गाइस यहाँ पर मैंने लिखा है serial dot print star P T R। अगर मैं इसी पॉइंटर वेरिएबल के आगे मैं स्टार अगर लगा देता हूँ यानी कि एस्ट्रिक्स लगा देता हूँ, तो अब ये क्या करेगा कि ये जो पॉइंटर वेरिएबल है इसने जिस भी वेरिएबल का एड्रेस को स्टोर किया था उस एड्रेस पे जो डेटा है उसको प्रिंट करने लगेगा। अब यहाँ पर गाइस मैं नेक्स्ट लाइन में क्या करने वाला हूँ, जैसे कि आप लोगों को मैंने अभी पहले बताया कि मैं num2 को इनिशियलाइज नहीं करने वाला हूँ। तो यहाँ पर गाइज मैं क्या करने वाला हूँ कि num2 जो वेरिएबल मैंने बनाया है उसके अंदर मैं वैल्यू को प्रोग्राम रन होने के टाइम मैं सेट करने वाला हूँ। तो गाइज इस लाइन में क्या होने वाला है कि num2 के अंदर num1 का जो वैल्यू है वो num2 के अंदर भी कॉपी हो जाएगा। और इसका हम लोग जांच करने के लिए हम लोग नेक्स्ट लाइन में serial dot print फिर से लिखेंगे। अगर num2 का वैल्यू जो है 35 प्रिंट हो गया सीरियल मॉनिटर के अंदर, तो हम लोगों को पता चल जाएगा कि हम लोगों का प्रोग्राम जो है सक्सेसफुली रन हो रहा है। तो गाइज यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि 35 और 35 दो बार जो है ये वैल्यू प्रिंट हो गया है, यानी कि ऊपर वाला जो 35 है ये num1 का वैल्यू है और जो नीचे वाला जो है num2 का वैल्यू है। अब चलिए हम लोग इसको आगे समराइज कर लेते हैं। तो गाइज यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि सबसे पहले मैंने दो वेरिएबल बनाया, फोर्थ लाइन में मैंने एक पॉइंटर वेरिएबल बनाया है। अब नेक्स्ट लाइन में मैंने क्या किया है कि वॉइड सेटअप फंक्शन को क्रिएट किया है। तो सेटअप फंक्शन के अंदर मैंने सबसे पहले लाइन में क्या किया है कि मैंने सीरियल पोर्ट को 115200 बाउड रेट से जो है इनिशियलाइज कर दिया है। अब नेक्स्ट लाइन में मैंने क्या किया है कि पॉइंटर वेरिएबल जो मैंने बनाया था उसके अंदर मैंने Reference operator का यूज़ करके num1 का जो एड्रेस है उसको स्टोर कर दिया है पीटीआर के अंदर। अब नेक्स्ट लाइन में मैंने क्या किया है कि सीरियल डॉट प्रिंट लिखा है, उसके बाद फिर स्टार पीटीआर कर दिया है। अब गाइज यहाँ पर आप लोग ध्यान देना, मैंने यहाँ पर थोड़ी देर पहले आप लोगों को बताया था Dereference operator भी होता है, तो मैंने यहाँ पर उसी का यूज़ किया है स्टार पीटीआर, यानी कि ये जो ऑपरेटर है स्टार, इसको हम लोग कहते हैं Dereference operator. अभी मैंने यहाँ पर एम्परसेंट लगाकर इसको रेफरेंस किया था, अब हम लोग इसको डी रेफरेंस कर देंगे। यानी कि इसको कहने का मतलब क्या हुआ गाइस कि पीटीआर के अंदर जो भी जिस भी वेरिएबल का एड्रेस स्टोर है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं num1 का एड्रेस स्टोर है, अगर मैं उसी पीटीआर से पहले मैं एस्ट्रिक्स लगा देता हूँ तो अब वो क्या करेगा पीटीआर कि वो एड्रेस नहीं देकर वो उस एड्रेस पर जो वैल्यू स्टोर है उसको देने लगेगा। उसके बाद फिर मैंने क्या किया है कि num2 वेरिएबल को मैंने बनाया था जिसको मैंने इनिशियलाइज नहीं किया था, अब उसको मैं यहाँ पर इनिशियलाइज करने वाला हूँ, उसके अंदर जो है वैल्यू को स्टोर करने वाला हूँ। तो इसके लिए मैंने क्या किया है कि सबसे पहले मैंने अपने वेरिएबल का नाम लिखा है num2 equal to star P T R। अभी मैंने आप लोगों को बताया कि स्टार पीटीआर जो है जिस भी वेरिएबल का एड्रेस स्टोर करेगा उस एड्रेस पर जो डेटा है उसको होल्ड कर लेगा अगर हम लोग पीटीआर से पहले स्टार लगाते हैं। तो यहाँ पर गाइज आप लोग देख सकते हैं कि अभी स्टार पीटीआर का जो वैल्यू है 35 है, तो इस वजह से हम लोगों के num2 वाले वेरिएबल के अंदर 35 जो है स्टोर हो जाएगा, यानी कि कॉपी हो जाएगा। अब नेक्स्ट लाइन में मैंने इसको चेक करने के लिए सीरियल मॉनिटर के न्यू लाइन पर मैंने क्या किया है कि num2 को प्रिंट कर दिया है। तो गाइज उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि Reference operator और Dereference operator क्या होता है। अगर नहीं समझ में आया है तो आप लोग इस वीडियो को फिर से देख सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक करके आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं।